दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं group d के सिलेबस के बारे में। आप में से जो भी अगर group d का जो है फॉर्म भरे हैं तो ये वीडियो आपके लिए जो है काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर एग्जाम्पल के साथ आपको जो है बताया जाएगा कि किस जो है सब्जेक्ट से जो है कितने सवाल पूछे जाते हैं और किस तरह के जो है सवाल पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर क्या है कि जनरल साइंस, जनरल साइंस से जो है 25 सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है, 25 सवाल यहाँ पर पूछे जाते हैं। उसके बाद जनरल अवेयरनेस यानी करंट अफेयर से जो है 20 सवाल पूछे जाते हैं। उसके बाद मैथ की अगर बात कर लें तो इससे जो है 25 सवाल पूछे जाते हैं और सबसे ज़्यादा सवाल जो है रीजनिंग से पूछे जाते हैं, यानी 30 सवाल पूछे जाते हैं। टोटल हो गया 100 सवाल, 100 नंबर का। उसके बाद बात कर लें कितना टाइम है तो 90 मिनट का जो है टाइम दिया जाता है। और नेगेटिव मार्किंग की बात कर लें तो वन बाई थ्री जो है नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला अगर हम बात करें करंट अफेयर की तो यहाँ पर कौन कौन से जो है टॉपिक से ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, जैसे कि डीआरडीओ, इसरो के बारे में आप जो है पढ़ लीजिएगा। उसके बाद बदले गए नाम, उसके बाद मुख्यालय के जो है नाम पढ़ लीजिएगा। अगर आप जो है आरआरबी एनटीपीसी की तैयारी किए होंगे तो ये जो है आपको आसानी होगा, क्योंकि इसमें ज़्यादातर साइंस से सवाल पूछे जाएंगे। साइंस से आपको 25 पूछा जाएगा। उसके बाद करंट अफेयर यानी जनरल अवेयरनेस की बात कर लें तो यहाँ पर 20 सवाल उससे पूछे जाएंगे। तो टोटल यहाँ पर आपको 45 जो है सवाल इसी से देखने को मिलेगा। करंट अफेयर की बात, वर्तमान में कौन क्या है, ठीक है, तो यहाँ पर और ज़्यादातर अगर करंट अफेयर की बात कर लें तो मंथ वाइज करंट अफेयर का वीडियो देख लीजिएगा। डेली करंट अफेयर देखने से तो बेहतर होगा कि आप मंथ वाइज जो है पिछले एक साल के जो है करंट अफेयर को आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कि करंट अफेयर के किस किस तरह के सवाल पूछे गए हैं। यहाँ पर आपको इसरो द्वारा संचार उपग्रह G S A T nineteen के जो है सफल परीक्षण के लिए निम्न में से किस प्रक्षेपण यान का जो है उपयोग किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, G S L V M K three D one के द्वारा जो है इसका उपयोग किया गया था, ठीक है। तो इस तरह के जो है सवाल पूछे जाते हैं। अगर और दूसरे क्वेश्चंस की अगर बात करें तो यहाँ पर देखिए कि मुगलसराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर निम्न में से जो है किस प्रसिद्ध व्यक्ति के नाम पर जो है रखा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Deendayal Upadhyay के नाम पर रखा गया था। 5 अगस्त 2018 को जो है मुगलसराय रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके जो है पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम पर जो है रखा गया था। तो इस तरह के सवाल अक्सर पूछे जाते हैं, तो आप जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको पता चलेगा कि आखिर किस तरह के जो है सवाल पूछे जाते हैं। तो अगर आपको प्रीवियस ईयर का सवाल, उसके बाद जनरल साइंस, जनरल अवेयरनेस, इस तरह के जो है सवालों को अगर देखना है, इस टॉपिक से रिलेटेड सवालों को देखना है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ तो आप तक जो है नोटिफिकेशन ज़रूर पहुँचे।
उसके बाद अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर जनरल साइंस का सेक्शन आता है, क्योंकि हम जो है जनरल अवेयरनेस को देख लिए हैं। तो जनरल साइंस की अगर हम बात कर लें तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, उसके बाद इन्वायरमेंट से जो है एक दो सवाल पूछे जाते हैं। फिजिक्स से जो है आपको सात से आठ सवाल देखने को मिलेगा। उसके बाद केमिस्ट्री में भी इसी तरह है, और बायोलॉजी में थोड़ा सा फिजिक्स और केमिस्ट्री के मुकाबले तो थोड़ा सा कम पूछे जाते हैं, ठीक है। तो एग्ज़ाम के हिसाब से जो है कभी-कभी ज़्यादा या कम होते रहता है। तो आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तो कहाँ से आप पढ़ेंगे, तो उससे जो है एट, नाइन, टेन क्या आप जो है इस क्लास के जो है बुक्स को ज़रूर पढ़ें। लूसेंट अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो इतना जो है कामयाब नहीं होगा उससे पढ़ करके, क्योंकि थोड़ा सा जो है नाइन टेन के सवाल ज़्यादा पूछे जाते हैं सीबीएसई बोर्ड से, ठीक है। तो आप जो है बुक को ज़रूर पढ़िएगा नाइन टेन का, तो वहाँ से जो है आप जो है मैक्सिमम क्वेश्चंस को आसानी से जो है सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कि क्या सवाल था कि ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वो अभिक्रिया होती है जिसमें यहाँ पर इस तरह के जो है सवाल पूछे जाते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जिससे जो है उष्मा निकलता है जो है उसी को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहा जाता है। इस तरह के जो है सवाल पूछे जाते हैं। उसके बाद अगर दूसरा सवाल की बात करें तो यहाँ पर ग्यारहवीं सवाल आपको दिखा देते हैं कि नारियल की छाल का निर्माण जो है किस प्रकार के ऊतकों के द्वारा जो है होता है। ऊतक मतलब टिश्यू के द्वारा होता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्क्लेरेन्काइमा के द्वारा जो है नारियल के छाल का जो है निर्माण होता है, ठीक है। ये स्क्लेरेन्काइमा एक जो है ऊतक के प्रकार हैं। उसके बाद अगर हम बात कर लें रीजनिंग सेक्शन से किस किस जो है टॉपिक से सवाल पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर आपको मैं सात टॉपिक बताया हूँ, इससे जो है ज़्यादातर सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, analogy, similarity, series, arrangement, figure, direction, decode, coding, decoding, उसके बाद सेलो से जो है इस तरह के सवाल जो है ज़्यादातर सवाल पूछे जाते हैं। तो हम सवाल की बात कर लें कि कौन सा सवाल पूछा गया है। जैसे यहाँ पर, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कोडिंग डिकोडिंग से एक सवाल पूछा गया है कि कोड भाषा में वाई ई डबल एल को जो है इस तरह से लिखा गया है, तो यहाँ पर टी ए एल ई को जो है क्या लिखा जाएगा, तो यहाँ पर आपको कोड पकड़ना है कि ये किस तरह से आगे लिखा गया है। तो वाई का मान होता है ट्वेंटी फाइव, उसके बाद ई का मान कितना होता है तो फाइव हो गया, उसके बाद एल का मान कितना होता है तो ट्वेल्व होता है, फिर एल है उसका मान ट्वेल्व होता है, तो इस तरह से हो गया दो सौ पचपन बारह बारह, तो यहाँ पर लिखा गया है। सेम इसी तरह टी ए एल ई का होगा, पर टी का वैल्यू कितना हो जाएगा, टी फोर ट्वेंटी हो जाएगा, ए का मान वन होता है, उसके बाद एल का मान ट्वेल्व और ई का मान फाइव हो जाएगा, तो दो सौ एक एक सौ पच्चीस जिसका है उसका मान हो जाएगा यहाँ पर क्या है ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इस तरह से। अगला अगर हम रीजनिंग की बात कर ले तो यहाँ पर क्या है कि नीचे की श्रृंखला का अगला पद क्या होगा, आपको अगला पद बताना है। जैसे कि यहाँ पर सीक्वेंस में पहले क्या है देख लेते हैं, three A three Z six B सिक्स एक्स हो जाएगा, ट्वेल्व सी होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थ्री थ्री है, उसके बाद सिक्स सिक्स है, तो यहाँ पर ट्वेल्व ट्वेल्व हो जाएगा। उसके बाद बात कर लें एक तरह से यहाँ पर क्या है कि यह पहले ए है, उसके बाद यहाँ पर बी है, उसके बाद यहाँ पर सी है, यहाँ पर जा कर के इसका डी होगा। उससे पहले यहाँ पर जेड है, टू माइनस होकर के एक्स हो गया, इससे टू माइनस होकर के क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। ट्वेल्व वी जो है ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा। उसके बाद अगर हम बात कर लें मैथ के बारे में, तो मैथ में भी जो है काफ़ी यहाँ पर लंबा लिस्ट आपके लिए बना करके रखे हैं। तो यहाँ पर क्या है कि सबसे पहले नंबर सिस्टम है, बोर्ड मास, उसके बाद सिंप्लीफिकेशन जो है आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि इससे जो है सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद एलसीएम और एचसीएफ की बात कर लें तो इससे भी जो है एक से तीन सवाल पूछे जाते हैं। उसके बाद एवरेज औसत से भी जो है एक दो सवाल पूछे जाते हैं। उसके बाद स्क्वायर एंड क्यूब रूट जो है आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। बीस तक क्यूब रूट बीस बीस करके दोनों आप याद कर सकते हैं। पाँचवें में क्या है, परसेंटेज, परसेंटेज की बात कर ले तो इससे दो से तीन सवाल जो है पूछे जाते हैं। उसके बाद छठा है प्रॉफिट एंड लॉस, इससे भी एक दो सवाल पूछे जाते हैं। उसके बाद डिस्काउंट, इससे भी जो है सवाल पूछे जाते हैं, एक सवाल पूछे जाते हैं कम से कम। एस I और सी आई, इससे जो है, इससे भी जो है दो से तीन जो है सवाल पूछे जा सकते हैं। उसके बाद टाइम एंड वर्क हो गया, speed and time and distance, उसके बाद यहाँ पर ट्रेन से रिलेटेड जो है कुछ सवाल पूछे जाते हैं। उसके बाद ट्रिगोनोमेट्री से जो है सवाल पूछे जा सकते हैं। उसके बाद boat and stream, boat and stream से भी जो है कभी-कभी एक दो सवाल पूछ लिया जाता है। उदाहरण में यहाँ पर एक मैं आपको मैं बता देता हूँ कि चार संख्याएँ ए बी सी डी का कुल का औसत जो है छब्बीस है। यदि ए और बी का औसत जो है उन्नीस पॉइंट पाँच है तो सी और डी का औसत क्या होगा। तो इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टे-, टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर आप जाकर के टेलीग्राम में जीके और ट्रेंड्स सेवन जाकर के आप लिखिएगा, ट्रेंड सेवन जाकर के वहाँ पर लिखिएगा तो हमारा चैनल आ जाएगा। वहाँ जाकर के आप ज्वाइन हो जाइएगा तो वहाँ पर जो है आपको ये पीडीएफ ज़रूर मिल जाएगा, जहाँ से आप जो है पूरी तैयारी कर सकते हैं। तो वीडियो यहाँ तक अगर देखे होंगे तो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।